शुक्रिया पांच मिनट शुक्रिया उपसभापती महद है जब आप पांच मिनट या तीन मिनट कहते हैं तो लगता है जैसे फांसी देने से पहले अंती मिच्छा पूछी जा रही है यह समय आप ही लोग तै करते हैं जियर महीं करता है आपका दोस्त थोड़े ही है लेकिन तुखड़ा भी कहा रो आप बोले बोले अब मैं बड़ी खुशी हुई माननिय मंत्री जी यहां है अभी नव नियुक्त मंत्री जी हैं बड़ा अनुभव है हर्याना का और अच्छा भी भाग भी मिला है चुनौतियां भी बहुत है फोटो वोटो तो अपनी जगा सर मैं स्मार्ट सिटी से अपनी बात शुरू करूँगा अब ये स्मार्ट सिटी सरकार भी बहुत बोलनी रही है सर इनकी एक चीज मुझे अच्छी लगती है अच्छा सा नाम रखो उस नाम के पीछे काम नहो तो दीरे दीरे बोलना कम कर दो उसके बारे में अब अब यहाल में गंतंत्र मंडप बना साहब गंतंत्र का मंडपी करण नहीं होना चाहिए ये उचित नहीं लगता है महराल उपसभापती महुद है बीजय साही रेड़ी जी प्रियंका जी इन लोगों ने बड़ी चिंता वेक्त की पार्लेमेंट की बिल्डिंग में कल जो हुआ या पिछले वर्ष जो हुआ मैं कहता हूँ ना समझ लोग है सर ये तो विशुद भारतियता का हैसास कराता है कि जब बाल्टी से पानी सर ना समझ सब चेक कर लीजिए गा ना समझ सब अचा न मैं वापस लेता हूँ ना एकदम भुपेंदर भाई इसलिए आपको यहार आना चाहिए मैं ये कहना चाह रहा था कि मेरे साथियों ने साथ इसकी मर्म को नहीं समझा कि छफ्ट बकड़ी है बाल्टी लगी हुई है पूरा हिंदुस्तानी फिल्मों का सीन है मैं इसलिए उसके लिए सिकायत ही नहीं करूँगा बस सिकायत नहीं करूँगा सर मेरी दूसरी चिंता है कि स्वच्छ भारत अभियान स्वच्छ भारत अभियान में गांदी जी के चश्मे को हम टांग देते हैं वैसे स्वच्चता की और गांधी जी का चश्मा, जरुवत थी चश्मा पहनने की, चश्मा वहां रख देने की नहीं, गांधी का चश्मा नहीं पहन सकते, क्योंकि दो परस पर विरोधा भासी चीजे हैं, गांधी और दूसरा मैं नाम नहीं लोगा, एक साथ नहीं चल सकती, क्योंकि मुझको नाम ले काफी हो रही है उनके साथ आपकी नीतियां कुछ बनती है पुलिस प्रसाशन किसी और से किसी और तरीके से आप्ष करता है और उस मद में जिसको हम कहते हैं पीम स्वानिधी आपका एलोकेशन भी 30 प्रतिशत कम हो गया है तो मैं आपसे आगरह करूंगा उसको देखिए आई के माद्यम से सथ शेहरी करन की जरूरतों को गाउं को समझे बगएर नहीं किया जा सकता जब तक ग्रामीन पलायन ग्रामीन अर्थ वेवस्था उस पर आपकी नजर नहीं होगी आपकी पकड़ नहीं होगी तब तक शेहरों में लोग आएंगे आप एकुमडेट करने में फ समपती का असंतुलंगी शेहरों में बहुत दिखता है सर एक चीज़ और कहुंगा हमारे शेहर जब बनते हैं कोई बिल्डिंग बनती है तो आपको श्रमिक लगातार चाहिए मजदूर लगातार चाहिए और वो मजदूर जब आपको बिल्डिंग मना के देता है उसके बा नीतियों पैदा करती है स्लम में रहने वाले हमारी आपकी तरह के लोग हैं उनके बारे में दृस्टिकोन साफ होना चाहिए और ये सैटलाइट मेट्रो पॉलिस नहीं कि एक स्लम रियाविलिटेशन किया दिल्ली से 40 किलोमीटर दूल जाके रख दिया कैसे काम करेंगे कैस से रोजगार चलेगा तो ये चीज़ें सीवर ड्रेनेश के बारे में कई साथ ही बोल चुके हैं मुझे तो अक्सर याद आता है बिद्यारती जीवन में हरपा मोहन जोदरों की ड्रेनेश सिस्टम की तारीश सुनता था सर अगर टाइम मशीन हो तो वापस चला जाए वो ज सारी चीज़ें खत्म हो गई जातियों के नाम पर हाउसिंग सुसाइटी है समुदायों के नाम पर हाउसिंग सुसाइटी है और कुछ समुदाय के लोग किसी भी सुसाइटी में नहीं रह सकते ये हमारी राजनीत और नीत ने ताय कर दिया है शुक्रिया सर जाहिन